देश भर में बढ़ रहे कोरोना के मामले, बीते 24 घंटों में आए दो लाख अड़सठ हजार आठ सौ तैंतीस नए मामले, सोलह दशमलव छह छह प्रतिशत हुआ पॉजिटिविटी रेट। बता दें, स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटों के दौरान देश भर में कोरोना के दो लाख अड़सठ हजार आठ सौ तैंतीस मामले सामने आए हैं। ये संख्या पिछले दिन के मुकाबले करीब 4,631 अधिक है। इसके अलावा बीते 24 घंटों के दौरान एक लाख बाईस हजार छह सौ चौरासी मरीज ठीक भी हुए हैं। मंत्रालय के मुताबिक फिलहाल देश में एक्टिव केस की संख्या चौदह लाख सत्रह हजार आठ सौ बीस है और रोजाना की संक्रमण दर का दायरा बढ़कर सोलह दशमलव छह छह फीसद हो गया है। देश में ओमिक्रोन के मामलों की संख्या भी बढ़कर छह हजार इकतालीस हो गई है। गैरकानूनी फतवों पर दारुल उलूम देवबंद पोर्टल की जांच करे यूपी सरकार, बाल अधिकार संरक्षण आयोग का निर्देश। बता दें, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर ने कथित रूप से गैरकानूनी और भ्रमित करने वाले फतवों को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार से दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट की जांच करने के लिए कहा है। बच्चों के अधिकारों से संबंधित शीर्ष निकाय ने शनिवार को राज्य के मुख्य सचिव से यह भी कहा कि जब तक इस तरह की सामग्री हटा नहीं ली जाती तब तक इसकी पहुंच को प्रतिबंधित कर दिया जाए। स्कूली पाठ्यक्रम को नए ढांचे में गढ़ने की तैयारी तेज, दस प्लस टू की जगह फाइव प्लस थ्री का पैटर्न होगा लागू। बता दें, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जरिए स्कूली शिक्षा के ढांचे में बदलाव की जो सिफारिशें की गई थीं, उन सभी पर अमल तेजी से शुरू हो गया है। इनमें जो अहम बदलाव है वह स्कूली शिक्षा के पाठ्यक्रम को दस प्लस टू के पैटर्न से निकालकर five plus three plus three plus four के पैटर्न पर ले जाने का है। शिक्षा मंत्रालय ने इस काम में ज्यादा देरी न करते हुए इसे इसी साल पूरा करने का लक्ष्य तय किया है। DAVOS सम्मेलन को आज संबोधित करेंगे PM Modi, वैश्विक मंच से साझा करेंगे अपने विचार। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज विश्व आर्थिक मंच WEF के ऑनलाइन आयोजित होने जा रहे दावोस एजेंडा शिखर सम्मेलन को संबोधित करेंगे। आज से पाँच दिनों तक चलने वाले इस शिखर सम्मेलन को उनके अलावा चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भी संबोधित करेंगे। PM Modi का संबोधन सोमवार रात साढ़े आठ बजे होगा। इस सम्मेलन में विश्व के कई बड़े नेता मौजूदा वर्ष के लिए अपने दृष्टिकोण साझा करेंगे। गोवा विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा 19 को करेगी उम्मीदवारों का ऐलान। खबर अनुसार गोवा के विधानसभा चुनाव पर पार्टी के आला नेताओं के साथ विचार विमर्श करने के बाद मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने कहा है कि भाजपा 19 तारीख को उम्मीदवारों की घोषणा करेगी। सोमवार सुबह गोवा हवाई अड्डे पहुंचे सीएम प्रमोद सावंत ने कहा कि विधानसभा चुनावों के लिए उम्मीदवारों की अंतिम सूची पर सभी प्रकार की चर्चा हो चुकी है और बस अब घोषणा मात्र है।
वैवाहिक दुष्कर्म मुद्दे पर राहुल गांधी का ट्वीट, हमारे समाज में सहमति सबसे कम आंकी गई है। बता दें, दिल्ली उच्च न्यायालय इन दिनों वैवाहिक दुष्कर्म पर याचिकाओं पर सुनवाई कर रहा है। इसी बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने वैवाहिक दुष्कर्म के संबंध में ट्वीट कर अपनी राय रखी। उन्होंने लिखा, सहमति हमारे समाज में सबसे कम आंकी गई अवधारणाओं में से एक है। इसे महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अग्रभूमि में रखना होगा। उत्तर कोरिया ने जापान सागर की तरफ दागी बैलिस्टिक मिसाइल, जापान ने कहा तैयार रहें। बता दें, उत्तर कोरिया ने इस माह में चौथी बार जापान सागर की तरफ अपनी मिसाइल लॉन्च की है। जापान की मीडिया में इसको अनआइडेंटिफाइड प्रोजेक्टाइल बताया है। इसका अर्थ है कि इस बारे में फिलहाल कंफर्म नहीं है कि ये क्या थी। इस बीच दक्षिण कोरिया के जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने यानहाप एजेंसी को एक टेक्स्ट मैसेज में बताया है कि इसका रुख जापान सागर की तरफ था। फिलहाल इसके बारे में अधिक जानकारी मिलने का इंतजार है। भारत अमेरिका के बीच व्यापार के मोर्चे पर कई मुद्दे फंसे, कुछ पर ही सहमति दी गई है। बता दें, अमेरिका ने भारतीय आम और अनार के आयात को शुरू करने की इजाजत दी तो भारत ने अमेरिकी चेरी, अल्फा अल्फा चारे, पोर्क और पोर्क उत्पादों के आयात को मंजूरी प्रदान कर दी। इसकी घोषणा अमेरिका के वाणिज्य मंत्री ने वहां की संसद में इस तरह से की है जैसे यह बाइडेन प्रशासन की एक बड़ी उपलब्धि हो। हालांकि कारोबार को लेकर दोनों देशों के बीच चल रही बातचीत की यह अधूरी तस्वीर है। भारतीय टेस्ट टीम की कप्तानी विराट कोहली ने छोड़ दी और इसके बाद यह चर्चा जोरों पर है कि किसे अब टेस्ट टीम का अगला कप्तान बनाया जाएगा। हालांकि इसे लेकर बीसीसीआई की तरफ से कोई आधिकारिक घोषणा अभी नहीं की गई है, लेकिन कयासों का दौर जारी है। कई क्रिकेट पंडित अब तक भारतीय टेस्ट टीम का अगला कप्तान कौन होगा इसे लेकर अपनी अपनी राय जाहिर कर चुके हैं। अब भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व ऑलराउंडर Yuvraj Singh ने भी इसे लेकर अपनी राय जाहिर की है। पूर्ण टीकाकरण वालों के लिए PCR टेस्ट की अनिवार्यता खत्म करेगा ब्रिटेन, अन्य पाबंदियों में भी मिल सकती है ढील। बता दें, ब्रिटेन दूसरे देशों से लौटने वाले उन लोगों के लिए इस महीने के आखिर से PCR टेस्ट की अनिवार्यता खत्म करेगा जिनका पूर्ण टीकाकरण हो चुका है। ब्रिटेन के परिवहन मंत्री ग्रांट शैप्स के एक नजदीकी सूत्र के हवाले से टाइम्स ने रविवार को यह बात कही। सूत्र ने कहा कि इस महीने के अंत से पूर्ण टीकाकरण वालों के लिए लौटने पर अनिवार्य PCR टेस्ट को खत्म करने पर विचार किया जा रहा है। यह संयोग है कि 26 जनवरी को ही प्लान बी उपायों की भी समीक्षा की जानी है।